हिमाचल प्रदेश सचिवालय से आज मुख्यमंत्री और कैबिनेट के सभी लोग अचानक आनन फानन में विधानसभा अध्यक्ष से मिलने पहुंचे और माना यह गया कुछ बड़ा होने वाला है। विधानसभा के अध्यक्ष हमारे साथ हैं। पहले उनको आपको बहुत बहुत सूर्या समाचार के साथ अब बेबाकी के साथ बात करते हैं। आपका बहुत बहुत स्वागत।
धन्यवाद, शुक्रिया।
मुख्यमंत्री आए थे, कैबिनेट आई थी, आखिर कुछ वजह?
कैबिनेट पूरी थोड़ी आई थी, सम ऑफ द मिनिस्टर्स जो थे वो आए थे, पूरी कैबिनेट तो आई नहीं, क्योंकि मुख्यमंत्री आए, उनके साथ जो मिनिस्टर्स थे, पता नहीं अब ये सेक्रेटेरिएट से आए कहाँ से आए तो ये जाने, आए यहाँ पर तो बैठे, बातचीत हुई और बातचीत के साथ साथ चाय वगैरह पिलाई उनको, क्योंकि चाय पीना चाह रहे थे, ठंड थी, तो हमने चाय पिलाई और बातें की। और
लगातार एक बात सामने आ रही है, देखिए विक्रमादित्य आज दिल्ली गए हैं और दिल्ली जाते हुए उन्होंने बागी नेताओं के साथ मुलाकात की है। कांग्रेस के खेमे के भीतर की बात यह है कि नाराज चेहरों की वापसी की राह तलाशी जाए। आप जो ऑर्डर दे चुके हैं, क्या उसमें वापसी पलटने की या उसमें वापसी इनकी संभव है?
वो तो ऑर्डर इन फाइनलिटी है अब, और अब वो ऑर्डर तो फाइनल हो चुका, this is to be the member of the house. अभी ऐसी कोई पिटीशन मेरे पास है नहीं जिसका जिक्र आप कर रहे हैं। जब कोई ऐसा पिटीशन आएगा और कांग्रेस पार्टी से आएगा, कांग्रेस विधायक दल के नेता से आए या पार्लियामेंट्री अफेयर मिनिस्टर से आएगा, तब उसके ऊपर जो है मैं इस पर टिप्पणी कर सकता हूँ, लेकिन अभी ऐसा कोई मुद्दा जो है हमारे सचिवालय के समक्ष नहीं है।
मुख्यमंत्री खुद इस बात को कह चुके हैं कि विक्रमादित्य जब गए थे, बागी नेताओं के साथ उनकी मुलाकात हुई, वो उनका फीडबैक लेके आला कमान खड़गे का नाम उन्होंने लिया, जो पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं आपका, कि उनसे मुलाकात कर फीडबैक देंगे और संभावना यह है कि इन बागी नेताओं की वापसी कांग्रेस के भीतर हो सके। अगर आपके पास इस तरह के विकल्प नहीं है तो कोई रास्ता आपको लगता है किस तरह का रास्ता निकल पाए?
अभी तो मेरे आ, मतलब मेरे विचार में मेरे पास ऐसा कोई विषय नहीं है। जब कोई विषय आएगा तो उस पर हम एप्लीकेशन ऑफ माइंड करेंगे, कानून के जो प्रावधान हैं उन उनको हम देखेंगे और फिर फिर उस पर जो औपचारिकता होती है, उसकी जो फॉर्मेलिटीज़ हैं लीगल्स, वो करेंगे। तो वो अभी तो कोई विषय आए ऐसा ऐसा तो मेरे ध्यान में तो कोई ऐसा विषय है नहीं। अब मीडिया के अंदर जो चल रहा है अब उसके ऊपर तो मैं कोई ऐसी कमेंट कर नहीं सकता।
आज जब ये बातचीत हुई तो कुछ इसके ऊपर भी डिस्कस हुआ?
ऐसा, ऐसी कोई चर्चा नहीं हुई अंदर, ऐसी कोई चर्चा नहीं हुई।
सूर्या समाचार से बातचीत की, शुक्रिया।
Thank you very.
ये थे हमारे साथ विधानसभा अध्यक्ष कुलदीप सिंह पठानिया।
एक सबसे बड़ा सवाल यह था कि कांग्रेस के ये जो छह बागी चेहरे हैं, इनकी सत्ता वापसी की क्या कोई राह तलाशी जा सकती है। विधानसभा अध्यक्ष साफ तौर पर कह रहे हैं उनका जो अपना ऑर्डर है उसको रिव्यू करने की शक्तियां भी उनके पास नहीं है। हाँ, जुडिशियल रिव्यू के बाद अगर कोई इस तरह की संभावना आती है या इस तरह की परिस्थितियां पैदा होती हैं कि ये लोग इस तरह की बात सत्ता वापसी में, कांग्रेस की पार्टी की वापसी में करना चाहते हैं, तो शायद उन विकल्पों को भी ढूंढने की कोशिश की जाएगी। लेकिन एक बड़ा सवाल, ये जो अंदर बैठक हुई उसके अंदर क्या-क्या हुआ वो खुले मन से कहने के लिए ना मुख्यमंत्री तैयार हैं ना विधानसभा अध्यक्ष, लेकिन खिचड़ी कुछ पक रही है, ये संकेत जरूर मिल रहे हैं। कैमरामैन सुभाष के साथ अरुण उनियाल, सूर्या समाचार, शिमला।